ब्रेकिंग न्यूज़। जी हाँ, आपको बतला रहे कि क्रूज ड्रग्स मामले में ncb नेता और महाराष्ट्र सरकार में मंत्री nawabmalik जांच एजेंसी ncb पर लगातार निशाना साध रहे हैं। आज nawabmalik ने पुणे के मवाल इलाके में एक सभा को संबोधित करते हुए ncb के जोनल डायरेक्टर Sameer Wankhede को खुली चुनौती दे डाली। उन्होंने कहा कि साल भर के भीतर Sameer Wankhede's को सलाखों के पीछे भेज देंगे, इसे खुली चुनौती समझें। इस बयान पर Sameer Wankhede's ने nawabmalik के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने की बात कही है। nawabmalik ने कहा, Sameer Wankhede's को मैं खुली चुनौती देता हूं कि साल भर के भीतर तुम्हारी नौकरी जाएगी, तुम्हारा जेल जाना निश्चित है, तुम्हारे किए हुए फर्जीवाड़े को जनता के सामने हम लाएंगे। Sameer Wankhede's के पिता और उनके घर के लोग सभी बोगस हैं। मेरे दामाद को जेल के सलाखों के पीछे भेजा और अब मुझे फोन करता है। किसके कहने पर ये सब कर रहा है? तुम्हारे पिता कौन है? इसका जवाब दो ना। तुम्हारे पिता से मैं डरता नहीं हूं। तुमको जेल की सलाखों के पीछे भेज बगैर मैं चैन की सांस नहीं लूंगा। जी हां, आपको बतला दें कि ncb के जोनल डायरेक्टर Sameer Wankhede's ने बताया कि उनके परिवार के खिलाफ फर्जी आरोप लगाने के लिए महाराष्ट्र के मंत्री nawabmalik को कानूनी नोटिस भेजेंगे। अब उनकी बहन यास्मीन वानखेड़े ने भी खबर में बताया है कि ncb नेता पर निशाना साधा है। जी हां, आपको बतला दें कि एडवोकेट यास्मीन वानखेड़े ने कहा कि nawabmalik को राज्य की सफाई करने के लिए उनके भाई समीर को बधाई देनी चाहिए। उन्होंने कहा, यह ईमानदारी अधिकारी जो मेरे भाई हैं, राज्य की सफाई कर रहे हैं। nawabmalik को दिक्कत क्यों हो रही है? उनका अपना क्षेत्र जहां ड्रग्स आराम से मौजूद था, अब साफ हो रहा है। उन्हें खुश होना चाहिए और उन्हें बधाई देना चाहिए। उन्होंने कहा, प्लीज nawabmalik से अपने तथ्य ठीक करने के लिए कहें। मैं मालदीव कब गई थी? क्या वे वहां थे जब मैं दुबई गई थी? उनके पास जो भी जानकारी है और उन्हें जहां से भी मिली है, वे पूरी तरह से गलत है या निराधार है। और अगर वह यह सब करने में रुचि रखते हैं तो उन्हें थोड़ी जानकारी पूर्ण और शिक्षित होने के लिए सही माध्यम के पास जाना चाहिए। जी हाँ, आपको बतला दें कि nawabmalik ने लगाए Sameer Wankhede's पर गंभीर आरोप। महाराष्ट्र के मंत्री ने कहा था कि कुछ लोगों को झूठे मामलों में फंसाने की कोशिश की गई। कोरोना महामारी के दौरान पूरी फिल्म इंडस्ट्री मालदीव में थी। अधिकारी और उनका परिवार मालदीव और दुबई में क्या कर रहा था, इसे Sameer Wankhede's को स्पष्ट करना होगा। हमें पता है कि मालदीव और दुबई में ये सब जबरन वसूली हुई थी और मैं जल्द वो तस्वीरें जारी करूंगा। हालांकि Sameer Wankhede's ने बताया कि वह अपने पैसों से वहां गए थे और पूछा कि क्या वह ऐसा नहीं कर सकते।
समीर ने गुरुवार को बताया कि वह एक सरकारी कर्मचारी हैं और वह वही करते हैं जो उनके सीनियर उन्हें ऑर्डर देते हैं। साथ ही उन्होंने nawabmalik के आरोपों को खारिज करते हुए कहा कि उनके परिवार को निशाना बनाना गलत है। मलिक के आरोप एकदम बेबुनियाद और गलत हैं।